मध्य प्रदेश के दमहों जीले में एक अनोखा मामला सामने आया है जहां 14 साल पहले लापता हुई महिला की तेरवी उसके परीजनों ने यह सोच कर कर दी कि अब वह जीवित नहीं है लेकिन अचानक से महिला जीवित गर लोटाई यह पूरा मामला दमहों जीले के जबेरा थानाक शेतर के गेलपुरा गाउं का है जहां की निवासी 60 वर्षिय महिला कमल रानी पती चंदु ठाकुर 14 वर्ष पहले मानसिक हालत ठीक नहीं होने के चलते अचानक से लापता हो गई थी परीजनों ने खोजबीन की पर सुराग नहीं लगा तो परीजनों ने उसे मृत समझ कर तेरवी कर दी जबकि महिला जीवित थी और गुजरात के आश्रम में थी बड़ी मम्मी कम से हम 14 साल पहले मतलब कहीं चले गई थी पागल टाइप की हो गई थी और उनका दिमाग जो प्रेक रहता था इसलिए उचले गई थी अनल सार ने हमको ये सूचना दी मतलब इमली जय चोकी से वाई आपकी मातराम हैं यहां यहां तो आप जाके देखो तो उन्होंने खोटू बेजा खोटू से दो हम पहचान गई यहां हमारी मातराम पर अनल सार के पास हम गई तो मिले उन्होंने एट्रेज दिया गुजरा आप लोगों ने तीरवी बगेरा भी किसने बोला ता आप पंडा है वो बोला कि हो सब को पेर रहे बहन को ममी को सब को पेर रहे है उसका सब में खरबा करवा और अंथेरीभी खरबा और तब जा कि सब सही होगा वन्हें सब करवा दिया तक करवाने के बाइद है विसका व को मिले घृत। परिवार ने कापी तलास की जो कहीं पर नहीं मिली उनके द्वारा करीब एक वर्स पहले उनके द्वारा किसी ने बताए कि अब महला साइक जीवित नहीं है इनके द्वारा तेर भी वी ती गई है और इसे भी कापाले और रिष्तेदार भी खटे हुए थे अब इनके परिवार को जब पता किया तो इनके परिवार को गुजरात बेजा गया था जो कि माना आश्रम में तो वो ये महला को बापिस लेके आए हैं और जो अपने परिवा टीवी को सब्सक्राइब कीजिये और बेल आईकॉन दबाना ना भूलें